तो गाइस आज मैं बात करने वाला हूँ INDUS BATTLE ROYALE गेम के बारे में। लेकिन वीडियो स्टार्ट करने से पहले प्लीज मेरे कमेंट सेक्शन में उल्टा सीधा मत लिखना, वरना भाई मैं सबको ब्लॉक करूंगा रिपोर्ट मार के। तो चलो स्टार्ट करते हैं आज का वीडियो। तो सबसे इंपॉर्टेंट बात है कि INDUS BATTLE ROYALE गेम को इतनी ज़्यादा हेट क्यों मिल रही है। तो देखो, इंडस को हेट इसलिए मिल रही है क्योंकि भाई उन्होंने जब अपने जो ट्रेलर लॉन्च किया था वहाँ पे गेम का ग्राफिक्स कुछ अलग दिखाया था, और जब गेम आया एक्चुअली में तब उसके ग्राफिक्स एंड उसका मैकेनिज्म कुछ अलग लेवल का है, जिसको मतलब इंडियन ऑडियंस हजम नहीं कर पाई, और जिसकी वजह से जो हाई एक्सपेक्टेशन मतलब इंडियन ऑडियंस ने इंडस के ऊपर रखा था वो टूट गई लिटरली। मतलब इंडस उसमें खरा उतर नहीं पाया, जिसके कारण क्या हुआ कि वो क्रिटिसिज्म जो लोग कर रहे थे ना वो हेट में बदल गया। हाँ, मैं मानता हूँ कुछ लोग मतलब पैदाइशी हेट, मतलब तुम समझ रहे हो मैं किनकी बात कर रहा हूँ, उनके बारे में इस वीडियो में हम बात नहीं करेंगे। मतलब कुछ लोग ऐसे होते हैं जो बिना वजह हेट दे रहे हैं, जिनको गेम का घंटा नहीं पता, जो मतलब ये सब ट्रेंड चल रहा है ना तो उस ट्रेंड के मतलब नदी में बहे चले जा रहे हैं, तो ये सारा सीन है। तो उनको हम लोग अगले वाले वीडियो पे पेलेंगे। तो इस वाले वीडियो पे मैं जस्ट इंडस के बारे में बात करने वाला हूँ। टेंशन मत लो, इंडस के बारे में मैं चापलूसी करने वाला नहीं हूँ। मतलब यहाँ पे मैं इंडस की तारीफ के पुल नहीं बांधने वाला हूँ, क्योंकि इंडस ने मेरे को पैसे नहीं दिए हैं भाई। अगर पैसा देता तो मैं वही करता, क्योंकि भाई एटलीस्ट मुझे गेम की तारीफ करने पे पैसे तो मिलते, तो गेम की बुराई करने पे मुझे पैसे नहीं मिलेंगे, तारीफ करने पे पैसे नहीं मिलेंगे। तो इसलिए मैं यहाँ पे अपना जेन्युइन ओपिनियन रखने वाला हूँ। सबसे पहले इंडस के, जब मैं इंडस खेल रहा था तो मैंने नोटिस किया इंडस की जो ग्राफिक्स है वो उतनी भी ज़्यादा अच्छी नहीं लगती। लगती नहीं मतलब क्या होता है, जो लाइट्स वगैरह होती है या फिर जो चीज़ें आसपास है उसके साथ जो ग्राफिक्स की सेटिंग्स है वो मैच नहीं करती। ऐसा लगता है भाई कुछ प्रोग्राम है जो ऑन हो गया है और हम बस मतलब खेल रहे हैं ऐसे ही, मतलब नॉर्मल कोई एक्साइटिंग वाला चीज़ ही नहीं है वहाँ पे। लाइक जब मैं गेम खेला था मुझे कोई ऐसा एंटरटेनमेंट फील नहीं हो रहा था। लाइक अगर आप कैरेक्टर्स को देखोगे या फिर गन्स को देखोगे वो मैकेनिज्म हमारे मैकेनिज्म से मैच नहीं करेगा। मेरा मतलब है हम लोग फ्री फायर, बीजीएमआई ये सब खेल के खेल रहे हैं काफ़ी दिनों से ये सारे बैटल रॉयल गेम, तो इसके मैकेनिज्म के साथ हमको चाहिए कि अगर वो मैकेनिज्म मैच कर जाता तो कहीं ना कहीं इस गेम को भी काफ़ी ज़्यादा हम लोग खेलने में जो इंजॉयमेंट होता है वो कर पाते हैं, वो या फिर कहूँ इस गेम को खेलने पे हमें मज़ा आता। लेकिन आ, हमको पता है कि इसका मैकेनिज्म अलग है। इस गेम के डेवलपर्स की सबसे बड़ी गलती यही थी कि इन लोगों ने थोड़ा सा यूनिक के चक्कर में गेम को एकदम मतलब जो इंडियन ऑडियंस जो एक्चुअली गेम को जैसा दिखना चाहती है उससे अलग बना दिया। दूसरा पॉइंट जो फ्यूचरिस्टिक चीज़ है, लाइक गेम के अंदर पूरा का पूरा फ्यूचरिस्टिक सा चीज़ें है, जिसके कारण क्या होता है ऑडियंस को ना, जो बिगिनर्स हैं उनको गेम के साथ कनेक्शन बनाने में बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम्स होती है। अगर एक दो मैच वो समझ नहीं पाते ठीक है, लेकिन अगर बार बार एक ही सिनेरियो आता रहा, एक ही बार वो मरते गए, मतलब एक ही तरीके का सीन चलता रहा ना, या फिर गेम को गेम के साथ कनेक्शन होने में या फिर गेम के साथ इमोशनली कनेक्ट होने में उनको ज़्यादा टाइम लगा तो वो कनेक्शन टूट जाएगा और वो लोग गेम को छोड़ जाएंगे। चौथी बात, गेम और भी ज़्यादा इम्प्रूव हो सकती थी ऑप्टिमाइजन ऑप्टिमाइजेशन की मदद से। मेरा मतलब है कि गेम लो एंड डिवाइस को टारगेट कर सकता था। मतलब गेम एक्चुअली टारगेट करता लो एंड डिवाइसेस के ऑडियंस को, ताकि वो भाई एक्चुअली अपना मार्केट को जमा पाए। अगर गेम ऑलरेडी मतलब अगर लॉन्ग मतलब बड़े डिवाइस को टारगेट कर रहा था तो आपको ग्राफिक्स और आधा चीज़ों में भी काफ़ी ज़्यादा अलग लेवल का मतलब इंप्रूवमेंट करना पड़ता। तब जाके कहीं आप low end low end device से हट के मिड रेंज या फिर हाई एंड डिवाइसेस को टारगेट कर सकते थे। लेकिन आपका गेम लो एंड डिवाइस के भी बराबर नहीं है और आप लोग टारगेट कर रहे हो हाई एंड डिवाइस को तो भाई इसमें तो भाई गड़बड़ होनी ही थी। मैं यहाँ डेवलपर्स या फिर इंडस जो गेमिंग है या फिर कहूँ जो सुपर गेमिंग कम्युनिटी है या फिर कंपनी है उसको हेट नहीं दे रहा हूँ। कि आपको हेट देने से अगर गेम इंप्रूवमेंट हो जाता तो मैं आपको दबा के गाली देता, बट आपको गाली देने से गेम का इंप्रूवमेंट नहीं होगा। अगर गेम का इंप्रूवमेंट होगा तो अच्छे फीडबैक से, इसलिए मैं अच्छा फीडबैक आप लोगों को दे रहा हूँ। मेरे वीडियोस अगर आप लोग देखते हो या फिर कोई भी नहीं देखता है तो भी चलेगा, बट फीडबैक मैं ज़रूर नहीं दूँगा। अब बात आती है मेन चीज़ की, जिसके लिए भाई बहुत ही ज़्यादा गेम को क्रिटिसाइज़ किया जा रहा है कि गेम भाई मतलब बहुत ही ज़्यादा बायात बना है। मेरा मतलब है कि गेम को अभी के टाइम पे लॉन्च नहीं किया जाता तो और अच्छा होता, और थोड़ा सा समय लेते, ऑडियंस के साथ थोड़ा सा बात कर लेते, जो मतलब जो तुम्हारी मेन कम्युनिटी है उसके साथ थोड़ा सा बात करते कि गेम कैसा लग रहा है, उसके बाद भाई गेम को लॉन्च किया जाता। बट आपने गेम को लॉन्च भी कर दिया और 2.5 करोड़ का एक टूर्नामेंट भी आपने अनाउंस कर दिया, जिससे क्या होता है कि अगर गलत इंप्रेशन आया टूर्नामेंट के दौरान तो ये गेम की बेइज्जती के साथ साथ भारत की भी बेइज्जती हो जाएगी, क्योंकि आप लोगों ने पहले से ही कहा कि हम लोग एक made in India game बना रहे हैं। जो लोग कह रहे हैं कि ये भाई गेम भाई मेड इन इंडिया नहीं है, तो मैंने कुछ पोस्टर मैं दे दूंगा स्क्रीनशॉट वगैरह, तो उससे आप पढ़ लेना और आप लोग वीडियो को पॉज करके पढ़ लेना उसको, ठीक है। तो आपको समझ में आ जाएगा गेम इंडिया है या फिर नहीं, क्योंकि इसके ऊपर भाई बहुत बता क्या बताऊँ जो कंट्रोवर्सी हो रही है, तो मैं इसमें ज़्यादा घुसना नहीं चाहता। चौथी बात भाई ये हो गई हमारा इंडस का बात, इंडस में इम्प्रूवमेंट्स होना चाहिए, ठीक है। अब बात करते हैं फ्री फायर के बारे में। तो देखो फ्री फायर से इस गेम को कंपैरिजन करना मुझे लगता है उचित नहीं है, क्योंकि भाई फ्री फायर की जो गेमिंग इंजन है वो अलग है, बीजीएमआई की जो गेमिंग इंजन है वो अलग बेस है, और इस गेम की गेमिंग इंजन अलग बेस है। इसे यूनिटी बेस गेमिंग इंजन से बनाया गया है। और हमने ये देखा है ज़्यादातर जो मेड इन यूनिटी जो गेम होता है या फिर मेड विद यूनिटी जो गेम बनते हैं तो उसमें थोड़ा सा प्रॉब्लम्स हमें दिखता है, थोड़ा सा लो ग्राफिक्स एंड थोड़ा बहुत चीज़ें हमें दिखता है। और फ्री फायर एक एकदम अलग इंजन से बना गेम है और बीजीएमआई एंड अदर्स जो है वो अनरियल इंजन से बने हुए गेम्स हैं, इसका हमें कंपैरिजन करना ही नहीं चाहिए। अब बात करते हैं स्कारफॉल की। तो देखो स्कारफॉल बहुत ज़्यादा इंप्रूव कर सकता है आने वाले टाइम पे। स्कारफॉल मैं गारंटी देता हूँ पॉपुलर होगा, because उसमें जो है इंडियन जो प्लेसेस है उसको लाया गया है, जिसके साथ हम लोग इमोशनली कनेक्ट हो सकते हैं, और ऑलरेडी उसने अल्फा फेज पे जनता के साथ इमोशनली कनेक्ट कर दिया है। सो I hope हमारे स्कारफॉल के लिए एक ब्राइट फ्यूचर उसका वेट कर रहा है। करते हैं इंडस की। तो इंडस भी देखो इंप्रूवमेंट ला सकता है अगर वो चाहे तो। अगर वो एक्चुअली जनता की फीडबैक को एज ए फीडबैक ले, जो हेट दे रहे हैं उसको उसको इग्नोर करे, क्योंकि जब बुरा वक्त चलता है ना तो भाई अब समझ रहे हो ना, कुत्ता भी शेर का दहाड़ लगाता है। तो इसीलिए आप लोगों से कहता हूँ हेट को आप लोग थोड़ा सा इग्नोर करके आप लोग गेम पे फोकस करो। गेम के डेवलपमेंट कित हद तक मतलब कितने हद तक जो है इम्प्रूव हो सकता है उस पर थोड़ा सा फोकस करो। मैं गारंटी देता हूँ आप लोग अच्छा गेम बना पाओगे। और अपडेट के दौरान इसको जल्दी से जल्दी फिक्स कीजिए ताकि ऑडियंस आपसे मुँह ना मोड़ ले। बाकी फ्री फायर के जो लोग रोस्ट कर रहे हैं, उल्टा सीधा बोल रहे हैं, उनके ऊपर एक डेडिकेटेड वीडियो बनाने वाला हूँ, तो वेट करना, नेक्स्ट वीडियो इसके ऊपर होने वाला है।